जय हिंद। एक DSP पति जिसकी पत्नी कथित तौर पर जज के तौर पर कार्यरत थी, वो अक्सर पुलिस में नौकरी पाने के चाहवान लोगों की मदद के लिए आगे आते। ज्यादातर पुलिस में नौकरी पाने के चाहवान इनसे संपर्क किया करते। उसके बाद पत्नी अपने घर पर उन लड़कों को लेकर आती और कई कई दिन उन्हें घर पर रखा जाता, उनकी ट्रेनिंग करवाई जाती, उनकी तैयारी करवाई जाती, एग्जामिनेशन फॉर्म भरवाया जाता और उसके बाद जेल में तैनात DSP से मिलवाने के लिए उन्हें ले जाया जाता। पुलिस का दावा है कि इन लड़कों से बड़ी मात्रा में पैसे लिए जाते थे, जिसकी एवज में नौकरी लगवाने का दावा किया जाता था। सब इंस्पेक्टर की पोस्ट के लिए 11 लाख और कांस्टेबल की पोस्ट पर लगवाने के लिए 5 से 8 लाख रुपए की रकम ली जाती थी। अब जैसे ही ये बात पुलिस के कानों में पड़ी, पुलिस ने अपना जाल बिछाया और सबसे पहले पत्नी को, कथित जज को गिरफ्तार किया और उसके बाद पति का नंबर आया, पति को भी गिरफ्तार कर लिया गया। पर पूछताछ के दौरान जो सच निकलकर सामने आया उसने सबको हैरान परेशान कर दिया। इस केस के बारे में आपको बताएंगे, पर सबसे पहले आपसे अपील कि आप लाखों की संख्या में हमारे वीडियोस को देख रहे हैं पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे, इसलिए अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल नोटिफिकेशन ऑन कीजिए, कमेंट कीजिए और इसके साथ ही वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। मैं जानता हूं ये वीडियो आप आखिर तक देखेंगे क्योंकि ये केस अपने आप में एक दिलचस्प केस है और एथिक्स समझने के लिए तो खास तौर पर बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब समझते हैं कि आखिर पूरा माजरा है क्या। दरअसल पंजाब में DSP के तौर पर तैनात Narpinder Singh अपना जीवन अच्छे से गुजार रहे थे। वहीं दूसरी ओर जमालपुर के सेक्टर 39 की रहने वाली महिला दीप किरण भी अपने परिवार के साथ एक खुशहाल जीवन गुजार रही थी। दोनों शादीशुदा थे, पर अचानक से 2 साल पहले इन दोनों की मुलाकात होती है। दीप किरण, जो कि मोटर एक्सीडेंट क्लेम ट्राइब्यूनल में मेंबर के तौर पर भी काम करती थी, उसे समय-समय पर लुधियाना की जेल में काम के लिए जाना पड़ता था। जब काम के सिलसिले के लिए वहां पर जाया करती तो वहां पर उसकी मुलाकात DSP Narpinder Singh से हुई। दोनों ने एक दूसरे से बातचीत की, नंबर एक्सचेंज हुए, फिर एक दूसरे के साथ मैसेजेस और फिर फोन कॉल का सिलसिला शुरू हो गया और धीरे-धीरे ये सब कुछ प्यार में तब्दील हो गया। दोनों शादीशुदा थे और दोनों को अपनी हदों का पता था, पर इसके बावजूद वो अपनी हदें भूल गए और प्यार का रिश्ता परवान चढ़ गया। फिर दोनों ने शादी करने का फैसला किया और तकरीबन 2 साल पहले दोनों ने शादी भी रचा ली, जो कि कपूरथला के एक मंदिर में हुई। अब पुलिस के मुताबिक दोनों ने शादी तो कर ली, शादी के बाद एक बड़ा प्लान बनाया पैसे कमाने का। नरपिंदर ने अपने 2 दोस्तों, एक था साहनेवाल का रहने वाला सुखदेव और दूसरा था पंजाब के मंडी गोबिंदगढ़ का रहने वाला नरेंद्र, दोनों को बुलाया और एक प्लान समझाया और उस प्लान के तहत अब ये चारों मिलकर काम करने लगे। मोडस ऑपरेंडाई ये था कि नरेंद्र और सुखदेव पुलिस में नौकरी करने के चाहवान लोगों को ढूंढा करते। जो नए नए लड़के पुलिस में नौकरी पाना चाहते हैं, कोई कांस्टेबल बनना चाहता है, कोई सब इंस्पेक्टर बनना चाहता है, तो उनको ढूंढा जाता, उनको लालच दिया जाता कि आपको पैसे की एवज में नौकरी दिलवा दी जाएगी, आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। और जब वो लड़के तैयार हो जाते, उसके बाद उनसे पैसा लिया जाता और उसकी एवज में उन्हें मिलवाया जाता दीप किरण नाम की ये महिला से, जिसे बताया जाता कि वो जज के तौर पर कार्यरत हैं। उनसे मुलाकात के बाद उन लड़कों की ट्रेनिंग घर पर करवाई जाती और लंबे समय तक उन्हें घर पर अपने पास ये महिला रखा करती। और फिर फाइनल राउंड होता DSP Narpinder Singh के साथ। जी हां, जब ट्रेनिंग चल रही होती तो जी हां, जब ट्रेनिंग चल रही होती तो उसी दौरान DSP Narpinder Singh जो कि जेल में तैनात थे, उनके साथ मुलाकात करवाने के लिए इन लोगों को ले जाया जाता। जब एक सर्विंग डीएसपी से मुलाकात होती तो ये सभी जो कि नौकरी पाने के चाहवान थे वो कहीं ना कहीं संतुष्ट हो जाते। पैसा देने के बावजूद उन्हें ये बात चुभती नहीं, क्योंकि उन्हें लगता कि अब उनकी नौकरी की मंजिल दूर नहीं रह गई है। पंजाब पुलिस के डीसीपी इन्वेस्टिगेशन वरिंदर सिंह बराड़ के मुताबिक सब इंस्पेक्टर की पोस्ट पर भर्ती करवाने के नाम पर यह जोड़ा 11 लाख रुपए वसूल किया करता, जबकि कांस्टेबल की पोस्ट पर नौकरी दिलवाने के लिए 5 से 8 लाख रुपए की वसूली की जाती। और जो लोग नौकरी पाना चाहते थे वो कहीं से भी पैसा इकट्ठा करके इनको दे दिया करते और फिर अपना भविष्य पूरी तरह से इनके हवाले कर कर बैठ जाते थे। कई लोग ऐसे थे जिन्हें नौकरी नहीं भी मिली और वो चुपचाप बैठे रहे, और कई लोग लंबे समय तक नौकरी का इंतजार करते रहे। अब धीरे-धीरे इन नौजवानों की संख्या बढ़ती चली गई। लोगों को नौकरी के लिए अप्लाई करवाया जाता। कुछ लोग ऐसे भी थे जो नौकरी में सेलेक्ट हो गए, मगर ज्यादातर लोग वो थे जो नौकरी में सेलेक्ट नहीं हुए। अब उनमें से 4 लोग निकलकर सामने आए। उन्होंने इस कपल, इस जोड़े से सवाल खड़े किए। उन्होंने कहा कि आपने हमें नौकरी दिलवाने का वादा किया था, इसलिए या तो हमें नौकरी दिलवाई जाए और या फिर हमारे पैसे वापस किए जाएं। पर ना तो दीप किरण और ना ही नरपिंदर इनके सवालों का जवाब दे रहे थे। इनमें से एक नौजवान ऐसा था जिसने किसान यूनियन की मदद ली और दीप किरण व नरपिंदर पर दबाव डालने की कोशिश की। जब किसान यूनियन के कुछ लीडर दीप किरण से मिलने के लिए आए तो दबाव के चलते उसने कुछ चेक साइन करके दे दिए। उसने कहा कि मैं पैसे वापस कर रही हूं, पर जब वो चेक भुनाने के लिए बैंक में जमा करवाए गए तो वो सभी चेक बाउंस हो गए, जिसके बाद इस लड़के के पैरों तले जमीन निकल गई। अब ये सब समझ चुके थे कि उनको ठगा जा चुका है और नौकरी दिलवाने वाली बात में किसी भी तरह की कोई भी सच्चाई नहीं है। एक तरफ वादा करने के बावजूद एक नौजवान को दिया गया चेक वापस हो चुका था, यानी बाउंस हो चुका था। वहीं दूसरी तरफ जब चारों कंप्लेनेंट यानी शिकायतकर्ता इन लोगों से संपर्क करने की कोशिश करते तो ना तो उनका फोन उठाया जाता, ना ही उन्हें किसी तरह का कोई आश्वासन दिया जाता। और तीसरी तरफ ये लोग अपने धंधे को बड़ी तेजी के साथ जोर शोर से आगे बढ़ा रहे थे। अब पुलिस के मुताबिक नरपिंदर के दो दोस्त लगातार इस तलाश में लगे रहते कि किसी तरह से कोई शख्स मिल जाए जो पुलिस में नौकरी करने का चाहवान हो। उसे घुट्टी पिलाई जाती है एक तरह की कि आपकी नौकरी लगवा दी जाएगी, आपको मेहनत करने की जरूरत नहीं, सिर्फ पैसा दे दीजिए। अब इस बीच जब इन नौजवानों ने, शिकायतकर्ताओं ने देखा कि उनकी बात बिल्कुल नहीं सुनी जा रही, तो इन्होंने पुलिस में अपनी शिकायत दर्ज करवाई। पुलिस में जब शिकायत दर्ज करवाई गई तो शुरुआत में किसी पुलिस अधिकारी को इस बात का यकीन ही नहीं हुआ। इसके बाद प्रीलिमिनरी इंक्वायरी यानी प्राथमिक जांच की गई। जब जांच की गई तो पता चला कि आरोपों में सच्चाई है। इसके बाद धरपकड़ पुलिस ने शुरू कर दी। लुधियाना के तत्कालीन पुलिस कमिश्नर मनदीप सिंह सिद्धू ने बताया कि इस गैंग को पकड़ने के लिए सीआईए टू के इंचार्ज इंस्पेक्टर बेअंत जुनेजा और SHO Moti Nagar police station sub inspector Jagdeep Singh Gill की ड्यूटी लगाई गई। बाकायदा टीमें गठित की गई कि किसी भी तरह से इस गैंग को काबू किया जाए, DSP को गिरफ्तार किया जाए और कथित जज पत्नी को भी काबू किया जाए। अब पुलिस ने फोन ट्रैक करने शुरू कर दिए। ट्रैक करने के साथ साथ लोकेशन भी ट्रैक की जा रही थी। पुलिस को पता चला कि दीप किरण इस समय पंजाब के लुधियाना के मोतीनगर इलाके में मौजूद है और वहां से कहीं भागने की तैयारी कर रही है। अब जैसे ही दीप किरण अपनी स्विफ्ट कार में बैठी, तभी पुलिस की टीम पहुंची और पुलिस ने दीप किरण को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक दीप किरण पहले ट्राइब्यूनल की मेंबर थी और उसके बाद एडवोकेट के तौर पर लगातार काम करती थी। वो सच्चाई में कोई जज नहीं थी, पर जो कैंडिडेट्स नौकरी पाने के चाहवान होते थे उनके सामने दीप किरण को जज के तौर पर प्रोजेक्ट किया जाता और वो भोले भाले लड़के, भोले भाली लड़कियां इस बात पर यकीन भी कर लिया करती। वहीं दूसरी तरफ पुलिस ने DSP Narpinder Singh पर भी शिकंजा कस लिया और उन्हें गिरफ्तार कर लिया। अब जब इनके ठिकानों पर रेड किया गया तो ऐसा सामान बरामद हुआ जिसे देखकर पुलिस के पैरों तले जमीन निकल गई। अब जब इनके ठिकानों पर छापेमारी हुई तो वहां पर दो पुलिस के ज्वाइनिंग लेटर बरामद हुए, तीन पुलिस की यूनिफॉर्म बरामद हुई, जिनमें से एक यूनिफॉर्म पर एक लड़की श्रेया कपूर का नाम लिखा हुआ था। पुलिस को शक है कि श्रेया कपूर नाम की किसी लड़की से पैसे लिए गए होंगे, जिसकी एवज में उसे नौकरी दिलवाने का वादा किया गया होगा। इसके बाद पुलिस श्रेया कपूर नाम की लड़की की तलाश में जुट गई। वहीं एक फॉर्च्यूनर गाड़ी बरामद हुई, एक लाख रुपया कैश मिला और पंजाब पुलिस में रिक्रूटमेंट के 10 फॉर्म वहां से बरामद हुए। अब फॉर्च्यूनर गाड़ी एक DSP रैंक का अफसर या एक एडवोकेट आम तौर पर कोई अपनी कमाई पर शायद नहीं अफोर्ड कर पाते, तो इसलिए पुलिस को शक है कि ये सारा पैसा जो काला पैसा कमाया गया था लोगों को ठग कर, उसी से ही गाड़ी ली गई और उसी से ही आगे भी साधन जुटाए जा रहे थे। अब पुलिस ने इस पूरे मामले की गंभीरता को देखते हुए एफआईआर रजिस्टर की। आईपीसी की धारा 406, आईपीसी की धारा 465, 420, 467, 468, 471 और 120 बी के तहत। आईपीसी की धारा 406 के तहत आपराधिक विश्वास भंग करने की सजा दी जाती है और अगर कोई दोषी पाया जाता है तो उसे तीन साल तक की सजा सुनाई जा सकती है या फिर जुर्माना या फिर दोनों हो सकते हैं। आईपीसी की धारा चार सौ पैंसठ की अगर बात करें तो इसके तहत जालसाजी के लिए सजा दी जाती है। दो साल की सजा इसके तहत हो सकती है या जुर्माना या फिर दोनों हो सकते हैं। तीसरी इंपॉर्टेंट धारा है आईपीसी की धारा 420, जिसका जिक्र हम लगातार अपनी ज्यादातर वीडियोस में करते रहते हैं। धोखाधड़ी के लिए यह धारा लगाई जाती है जिसमें सात साल तक की सजा हो सकती है और साथ में जुर्माना होगा, वो भी कंपलसरी। आईपीसी की धारा चार सौ अड़सठ में धोखाधड़ी के उद्देश्य से अगर कोई जालसाजी करता है और उसे दोषी पाया जाता है तो सात साल की सजा और साथ में जुर्माना होता है। आईपीसी की धारा चार सौ इकहत्तर, उसमें यह कहा गया है कि जाली दस्तावेज या इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड को असली के रूप में उपयोग करना या पेश करना, अगर इसका दोषी किसी को पाया जाता है तो आईपीसी की धारा चार सौ इकहत्तर के तहत उसे सजा हो सकती है और उसे चार सौ अड़सठ के तहत जो सजा है, सात साल की सजा और जुर्माना, वही किया जा सकता है। आईपीसी की धारा 120 बी के तहत आपराधिक साजिश के लिए सजा दी जा सकती है। अब कुल मिलाकर इस मामले को देखने के बाद यह पता चलता है कि कभी भी किसी भी पोस्ट पर कोई व्यक्ति बैठा हो, अपने नैतिक मूल्यों को कभी छोड़ना नहीं चाहिए, नहीं तो कानून के हाथ बहुत लंबे हैं। हम ये नहीं कहते कि ये जोड़ा सचमुच दोषी है, अभी कोर्ट ने तय करना है कि क्या इनकी ओर से अपराध किया गया है या नहीं। जय हिंद।